हेलो दोस्तों, मैं Angad sir E-Learning With Durgesh में आप सभी दोस्तों का स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, कल हमारी बात क्रमिक विभाजन पे हो रही थी या उत्तरोत्तर विभाजन पे या आंशिक गुणनखंड पे, तीनों बात एक ही है, तो आपको मैं समझा देता हूं। फिर इस पे कई प्रश्न आज हम करेंगे, ठीक है। ठीक, चलिए देखिए, उत्तरोत्तर विभाजन, उत्तरोत्तर विभाजन या क्रमिक विभाजन या आंशिक गुणनखंड, ये एक ही नाम से आता है बच्चे, इसको आप परेशान इससे न होंगे। आंशिक गुणनखंड। तो कल मैंने आपसे चर्चा भी किया था 125 वाले पे, तो बेसिक कल बातें हमारे हमने आपको समझाया था। बेसिक बातें मैं एक बार और से समझा देता हूं क्योंकि जानकारी होनी जरूरी है। फिर इस पे हम कई प्रश्न लेंगे और बातों को समझने का प्रयास करेंगे। जैसे मान लीजिए 242 को 200, इसको क्वेश्चन के रूप में मैं एक नंबर डाल देता हूं। 242 को संख्या 242 लिख देता हूं। संख्या 242 को क्रमशः क्रमशः 8 व 9 से भाग दिया जाता है। 8 व 9 से भाग दिया जाता है। तो शेषफल क्या हो? कोई संख्या है 242 और उसे आप 8 और 9 से भाग देते हैं तो आपका शेषफल क्या होगा, ये बातें आपसे पूछा, ध्यान दीजिएगी बात। तो मैंने कल बताया आपको कि जब आप 242 लेंगे, इसे 8 से भाग देंगे तो 8 त्रिक 24, 30 आ जाएगा और शेषफल कितना बच जाएगा, 2 बच जाएगा, बचा। फिर इसी बात हम 9 से भाग देंगे तो 9 त्रिक 27, नौ त्रिक सत्ताईस और रिमाइंडर कितना बच गया? तीन। तो आठ और नौ से भाग देने पर रिमाइंडर कितना बचता है बच्चे? तीन बचता है। दो और तीन बचता है, दो और तीन। तो क्या शेषफल हो जाएगा? दो और तीन। क्लियर हो गए? दो और तीन, क्रमशः दो और तीन। ठीक है, तो इस टाइप से प्रश्न भी बन जाते हैं, तो इसको दिमाग में आप रखेंगे। चलिए क्वेश्चन नंबर दो, संख्या दो सौ तिरालीस को क्रमशः पाँच छह व सात से पाँच छह व सात से विभक्त किया जाए किया जाए तो शेषफल क्रमशः होगा, शेषफल क्रमशः होगा। ठीक है, अब ध्यान दीजिए दो सौ तिरालीस है तो दो सौ तिरालीस हम लिख लेते हैं। इसको हम पहले किससे देंगे? पांच से। पांच चौक बीस, चार बचा, पांच अट्ठे चालीस, तो कितना रिमाइंडर बच गया? तीन। जब छह से भाग हम देंगे तो छह अट्ठे अड़तालीस, रिमाइंडर कितना आ गया? जीरो। जब हम सात से भाग देंगे तो सात एक का सात और रिमाइंडर कितना आ गया? एक। तो आप देखो बच्चे यहां पर रिमाइंडर क्या हो गया, शेषफल मतलब ए बच गया तीन जीरो एक। अब आपसे यही सवाल पूछा जा सकता है कि वह संख्या, इसी सवाल, इसी जो क्वेश्चन है इसी को मैं लिखता हूं प्रश्न में। देखिए क्वेश्चन नंबर तीन बना देता हूं, अभी इस पे कई सवाल लिए हमने, आपको कराते हैं कि वह संख्या ज्ञात कीजिए, वह संख्या ज्ञात कीजिए जिसे पांच छह सात से भाग देने पर, जिसे पांच छह सात से भाग देने पर शेषफल क्रमशः शेषफल क्रमशः तीन जीरो एक बचे, तीन जीरो एक बचे। तो ये सवाल को मैंने ऊपर वाले से लिख लिया, आप देखिएगा बताता हूं। आपको मैंने बताया था बच्चे, पांच इधर लिख लो, पांच इधर लिख लो और रिमाइंडर इधर लिख लो, ठीक है। फिर छह इधर लिख लो, रिमाइंडर उधर लिख लो। फिर सात है जिसे आप भाग, भाजक है और रिमाइंडर शेषफल यानी इधर लिख लो। और अंतिम में अगर भागफल प्रश्न में दिया गया हो कि अंतिम भागफल दस है, पांच है, चार है, तीन है, तब तो लिखो। अगर नहीं लिखा गया है तो कोई जरूरत नहीं है, ठीक है। आप क्या लिखोगे, केवल एक लिखोगे। क्या लिखोगे, एक लिख दोगे। अब देखो तो सात एक का सात और प्लस एक, सात एक आठ, आठ छक अड़तालीस और प्लस जीरो, ये अड़तालीस, अड़तालीस पचे दो सौ चालीस और प्लस तीन तो दो सौ तिरालीस। तो क्या तुम वो संख्या बच्चे लिए थे दो सौ तिरालीस? बोलो, क्या आपने वह संख्या लिया था दो सौ तिरालीस जिसमें आपने पांच छह सात से, जिसमें आपने पांच छह और सात से भाग दिए थे आप, तो शेषफल बच्चा आपका कितना आया था? तीन जीरो और एक आया था। ये बेसिक प्रॉपर्टी मैंने आपको कल समझा भी दिया था और आप जान भी गए थे कि कैसे ये कार्यक्रम होता है, ठीक है। अब हम इस पे चर्चा सवाल लेकर करते हैं, तो सवालों पे चलते हैं। सवाल क्या-क्या पूछा गया है, सभी पूछे गए सवाल आपको मैं कराता हूं, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर तीन, क्या-क्या पूछा गया सवाल है, सभी प्रश्न मैं कराने का प्रयास आपको करता हूं। देखिए कौन-कौन से सवाल आपसे पूछे गए हैं, तो उनकी सभी की चर्चा मैं आपसे कर लेता हूं, ठीक है। किसी संख्या को उत्तरोत्तर रूप से किसी संख्या को उत्तरोत्तर रूप से किसी संख्या को उत्तरोत्तर रूप से चार व पांच से भाग दिया जाता है, चार व पांच से भाग दिया जाता है तो शेषफल क्रमशः एक और चार आते हैं। तो शेषफल क्रमशः एक व चार आते हैं। यदि भाजक के क्रम को यदि भाजक के क्रम को उलट दिया जाए, यदि भाजक के क्रम को उलट दिया जाए तो शेषफल क्या हो। यदि भाजक के क्रम को उलट दिया जाए तो शेषफल क्या हो। अब देखिए, ये सवाल ऐसे भी पूछा जा सकता था कि यदि पांच व चार से भाग दिया जाए तो शेषफल क्या होगा। भाई दो टाइप के प्रश्न बन गए। यहाँ पे जो हमने लिया भाजक के क्रम को उलट दिया जाए, ये बात है। अगर यही बात मैं पांच और चार से भी देता तो कोई दिक्कत तो थी नहीं, तो बात तो वही है। देखिए तो समझिएगा बातों को। किसी संख्या को उत्तरोत्तर रूप से चार व पांच से भाग दिया जाता है, तो मैंने बताया जिससे भाग देते हैं चार व पांच एक तरफ, ठीक है, और रिमाइंडर एक तरफ बच्चे लिख लो एक और चार। तो पहले तो संख्या निकालो जिससे भाजक को उलट के भाग दिया जा सके, और अंतिम भागफल न दिया हो तो एक मानो। अब मैंने बताया इसका मल्टीपल इससे करो, पांच एक का पांच और प्लस चार, तो पांच और चार नौ हो गए, ठीक है। फिर देखो नौ चौक छत्तीस और प्लस एक, तो ए वाली संख्या तो हो गई आपकी कितनी, छत्तीस और एक सैंतीस।
छत्तीस और एक क्या हो गई? सैंतीस हो गई। तो अगर इतना ही पूछा गया होता तो आप बता देते कि यह संख्या भाज्य कितनी हो गई, संख्या सैंतीस हो गई। लेकिन आपसे पूछा क्या कि अगर भाजक के क्रम को उलट दिया जाए, भाजक मीन्स चार और पांच, भाजक मीन्स चार और पांच, इसके क्रम को उलट दिया जाए, मान लो इसके क्रम को मैं उलट दिया तो अब इसका क्रम हो गया पांच और चार, क्या हो गया? पांच और चार, ठीक है। अब कहा कि सैंतीस है संख्या, तो संख्या सैंतीस से सैंतीस में पहले किससे भाग देंगे? पांच से, पांच सते पैंतीस और रिमाइंडर बच्चा कितना बच जाएगा? दो। रिमाइंडर कितना बच गया? दो बच गया। अगर इसी संख्या को चार से भाग देंगे आप तो चार एक का चार और रिमाइंडर कितना बच गया? तीन। तो अब आपके पास कितना आ रहा होगा, तो आप देखेंगे दो व तीन, दो व तीन, यही सवाल का आंसर। तो रिमाइंडर बच्चे कितने आ गए? दो और तीन। उम्मीद करता हूं ये बातें आपको समझ में आई होंगी बहुत आसान तरीके से। ठीक, एक बार देख लो कि भाई किसी संख्या को उत्तरोत्तर रूप से चार व पांच से भाग दिया जाता है तो शेषफल क्रमशः एक और <clears throat> चार आते हैं। यदि भाजक के क्रम को उलट दिया जाए तो शेषफल क्या होगा? तो चार और पांच से भाग देने पर हमने बात को निकाल लिया कि आखिर वह संख्या पहले क्या है, सैंतीस है। अगर उसके भाजक को क्रम को उलट दिया जाए, यानी पहले चार पांच था, अब पांच चार हो गया, और मैंने भाग दिया तो पांच सते पैंतीस, दो सैंतीस, चार एक का चार और तीन सात, तो रिमाइंडर कितने बच गए? दो और तीन। तो दो और तीन इस सवाल का आंसर। क्लियर हो गया। अगला प्रश्न क्या आया उस पर चर्चा करता हूं। क्वेश्चन नंबर चार, क्वेश्चन नंबर चार क्या आया देखिए, बहुत पुराना प्रश्न है। किसी संख्या को तेरह से भाग देने पर, किसी संख्या को तेरह से भाग देने पर शेष एक आता है, शेष एक आता है, शेष क्या होता है? एक आता है। इस प्रकार प्राप्त भागफल को, इस प्रकार प्राप्त भागफल को पांच से भाग दें, पांच से भाग दें। इस प्रकार प्राप्त भागफल को पांच से भाग दें तो हमें तीन शेष प्राप्त होता है। तो हमें तीन शेष प्राप्त होता है। उस संख्या को पैंसठ से भाग दें, संख्या को पैंसठ, संख्या को किससे भाग दें? पैंसठ से भाग दें तो शेषफल क्या होगा? तो उस संख्या को अगर पैंसठ से भाग दें तो शेषफल क्या होगा, प्राप्त होगा। ठीक, समझिए, कोई संख्या है ये आपको निकालना है, उसमें तेरह से भाग देना है। तो मैंने बताया जिसको भाग देना है एक तरफ और रिमाइंडर एक तरफ, लिख दिया मैंने, ए डिवीजर है आपका भाजक, एक आता। इस प्रकार प्राप्त भागफल को पांच से भाग दें, प्राप्त भागफल को किससे भाग देना है? पांच से, तो आपका शेषफल कितना आता है? तीन आता है। ठीक है, उस संख्या को पैंस, पहले वो संख्या तो पता करनी है। देखिए अंतिम भागफल तो दिया नहीं गया है, तो अंतिम भागफल क्या मान लेते हैं? एक। समझिए, अब देखिए पांच इक्का पांच प्लस तीन, तो पांच और तीन आठ, ठीक है, तेरह अट्ठे एक सौ चार और प्लस एक, एक सौ चार और एक, एक सौ पांच। तो पहले तो संख्या तो पता चल गई, अगर संख्या केवल डायरेक्ट पूछा होता तो आपका आ गया होता एक सौ पांच। कितना आ गया था बच्चे? एक सौ पांच। लेकिन इसने क्या कहा, अगर इस संख्या को, जो संख्या आपने प्राप्त किया है, यदि इस संख्या को हम किससे भाग दे दें? पैंसठ से। किससे भाग देते? पैंसठ से, यानी एक सौ पांच में आप जब भाग करोगे किससे? पैंसठ से, तो पैंसठ इक्का पैंसठ हो जाएगा, यानी रिमाइंडर कितने आ गए? चालीस। तो शेषफल क्या होगा? तो शेषफल हो जाएगा चालीस, जो कि सवाल का क्या हो जाएगा? आंसर। बोलिए, बातें समझ में आ गई? तो इस टाइप से भी प्रश्न बनता है। अब देखो, मैं यही इसी प्रश्न को कुछ चीज आपको बता देता हूं जिससे आपको दिमाग में रखना है। मान लो ये बात आपसे न दिया गया होता और आपसे इसी प्रश्न को इस रूप में पूछा जाता, यदि अंतिम भागफल, यदि अंतिम भागफल पांच हो, यदि अंतिम भागफल पांच हो, क्या आपसे बात में पूछा, समझ पाए एक बात? कहा कि किसी संख्या को तेरह से भाग देने पर शेषफल एक आता है। इस प्रकार प्राप्त भागफल को पांच से भाग देने पर हमें तीन शेष प्राप्त होता है। यदि अंतिम भागफल पांच हो तो वह संख्या बता दो। अब ध्यान समझिए, तो मैंने क्या कहा, तेरह से भाग देने पर एक, तो जिससे भाग देते हैं एक तरफ और जो रिमाइंडर बचता है वह एक तरफ लिख दें। इस प्रकार प्राप्त भागफल को पांच से भाग देना है तो पांच से भाग दें और रिमाइंडर कितना बचता है, तीन। अंतिम भागफल की बात होती है, यही अंतिम भागफल आपको दिमाग में रखना होता है कि जो अंतिम भागफल यहां अब तक नहीं दिया जाता था तो हम वहां एक रख देते थे। क्या रख देते थे, एक। लेकिन अब ऐसे सवाल में यहां पर अंतिम भागफल आपको प्रश्न में दे दिया रहेगा, तो अंतिम भागफल कितने हैं बच्चे, पांच। कितने हैं, पांच। तो यहां रखना कितना पड़ेगा, पांच। कितना रख दें, पांच। ठीक है, अंतिम भागफल हमने क्या रखा, अंतिम भागफल यहां से हमने रखा पांच। सही बात। आप देखिए सवाल वही प्रक्रम करना है, पांच पचे पच्चीस और प्लस तीन, तो पच्चीस और तीन अट्ठाईस, यानी ये संख्या आ गई अट्ठाईस।
अब 28 दहा में 280, 28 तिया चौरासी, तो हो कितना गया आठ आठ सोलह, तीन सौ चौसठ और प्लस एक, तो तीन सौ पैंसठ। यानी वह संख्या क्या हो गई जरा बता दें, तो वह संख्या हो गई तीन सौ पैंसठ। तो ये बात भी आपको दिमाग में रखना है कि अगर अंतिम भागफल दे दे, क्या दे दे, अंतिम भागफल जो यहां दिया रहेगा वह एक तब नहीं लिखेंगे, वहां पर वही संख्या हम हूबहू रख देंगे। समझिए एक बार फिर से, किसी संख्या को तेरह से भाग देने पर शेषफल एक आता है, तेरह से भाग दिया और शेषफल कितना आ गया एक। इस प्रकार प्राप्त भागफल को पांच से भाग दिया, पांच से भाग दिया, रिमाइंडर आया तीन। कहा कि यदि अंतिम भागफल, अगर भागफल ना होता तब तो हम यहाँ एक रख के लगते, लेकिन अंतिम भागफल यहाँ पर पांच दिया गया सवाल में, तो यहां हम क्या रखेंगे, पांच रखेंगे। पुनः वही प्रक्रम करेंगे, पांच पचे पच्चीस, तीन अट्ठाईस, तेरह अट्ठाईस में गुणा किया प्लस एक तो तीन सौ पैंसठ। क्लियर हो गई बात, कर लोगे उम्मीद करता हूं। चलिए अगला प्रश्न क्या पूछा, क्वेश्चन नंबर छह की बात करता हूं मैं। क्वेश्चन नंबर छह क्या आपसे पूछा है, ये भी चर्चा में लेता हूं। देखिए वह न्यूनतम संख्या क्या होगी, वह न्यूनतम संख्या क्या होगी जिसे दो पांच, जिसे दो पांच चार व तीन, दो पांच चार व तीन से भाग देने पर, तीन से भाग देने पर, क्रमिक भाग देने पर, भाग देने पर, भाग देने पर शेषफल एक एक तीन और एक बनता है। शेषफल एक एक तीन व एक बचता है।
ठीक, समझिए, सिंपल सवाल है, देख के समझ में आ गया होगा आपको कि यहाँ तो संख्या ही निकालना है, पहले ही टाइप के सवाल में पूछा गया था। तो दो, पांच और चार और तीन, इसके क्या है जिससे आप भाग देते हैं, भाजक है दो, पांच, चार और तीन। रिमाइंडर क्या क्या है, एक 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 तीन और एक। और यहां पर अंतिम भागफल भी कुछ नहीं दिया गया है, तो क्या मानेंगे, एक। कार्यक्रम शुरुआत करें तो तीन एक का तीन और प्लस एक, तो तीन एक चार, चार चौक सोलह और प्लस तीन, तो सोलह और तीन उन्नीस, उन्नीस पचे पंचानवे और प्लस एक छियानवे, छियानवे दूना छियानवे दूना छह दूनी बारह और नौ दूनी अठारह एक उन्नीस, एक सौ बानवे और प्लस एक, एक सौ तिरानवे। तो उत्तर क्या आ जाएगा बच्चे, वन नाइन्टी थ्री, और यही सवाल का आंसर। तो देख लो क्या मैंने बताया, वह न्यूनतम संख्या क्या होगी, वह न्यूनतम संख्या क्या होगी जिसे दो, पांच, चार व तीन से भाग देने पर उत्तरोत्तर से, उत्तरोत्तर भाग देने पर शेषफल क्रमशः एक एक तीन एक बचता है, तो वास्तव में वह संख्या क्या होगी? तो आप कहेंगे सर वह संख्या 193 हो जाएगी। क्या हो जाएगी? 193। ये ध्यान दीजिए, ये उत्तरोत्तर भाग देने पर है बच्चा या क्रमिक भाग देने पर, ठीक है। तो आंसर क्या हो गया, संख्या क्या हो गई, 190। बोलो क्लियर हो गया। चलिए क्वेश्चन नंबर सात पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर सात क्या पूछा उसकी भी चर्चा आपसे मैं करता हूं। क्वेश्चन नंबर सात क्या आपसे पूछा उसकी भी मैं आपसे चर्चा करता हूं। तीन लड़कों ए बी सी, तीन लड़कों ए बी सी को गुणनखंड विधि द्वारा को गुणनखंड विधि द्वारा किसी संख्या के किसी संख्या के 1001 से भाग देने के लिए कहा गया। 1001 से भाग देने के लिए कहा गया। उन्होंने गुणनखंड को क्रमशः उन्होंने गुणनखंड को क्रमशः तेरह ग्यारह सात, तेरह ग्यारह सात, सात ग्यारह तेरह, सात ग्यारह तेरह और ग्यारह सात ग्यारह सात तेरह के क्रम में लिया, ग्यारह सात तेरह के क्रम में लिया। यदि पहले ए को क्रमिक शेषफल, यदि पहले ए को क्रमिक शेषफल तीन दो एक प्राप्त हुए हों, तीन दो एक प्राप्त हुए हों, तो अन्य लड़कों बी व सी, तो बी व सी का शेषफल बता दो। अन्य लड़के बी व सी का रिमाइंडर बता दो। बहुत अच्छा सवाल देखिए पूछा परीक्षा ने। भाई अगर पहली बार आप इसको देखे होते तो केवल कंफ्यूजन ही बनता इसमें, तो इसीलिए मैं इस सवाल को लिया। देखिए चलिए <coughs> देखिए, तीन लड़के हैं, ए बी सी को गुणनखंड विधि द्वारा किसी संख्या के 1001 से भाग देने के लिए कहा गया। उन्होंने तेरह सात ग्यारह, तेरह ग्यारह सात इसके गुणनखंड है जैसा कि मैंने बताया था, और सात ग्यारह तेरह ये भी इसका गुणनखंड है, उसी को उलट दिया गया है, ये भी उलट दिया गया है।
तो पहले को कहा कि ए का तो मिल गया क्रमिक रूप से विभाजन क्या, तीन, दो और एक। तो पहला ए ए वाला था, बी ए वाला था और सी ए वाला था। ये तो बात थी, समझिए। जब तेरह से भाग देने के लिए कहा गया, ए वाले ही बात कर रहा हूं क्योंकि ए का भी क्रमिक रूप मिला है केवल ए वाला। देखिए ए का ही दिया गया है तीन, दो और एक, ठीक है। तो ए का ए तेरह और ग्यारह और किससे भाग दे रहा है भाई साहब, सात से। तो शेषफल क्या क्या आ रहा है, तीन, दो और एक आ रहा है। अंतिम भागफल दिया नहीं गया तो अंतिम भागफल एक मान लेते हैं। क्या मान लेते हैं, एक मान लेते हैं। अब चलिए, तो सात एक का सात और प्लस एक, सात और एक आठ, फिर ग्यारह अट्ठे अट्ठासी और दो नब्बे, ठीक है, नब्बे हो गया। फिर नब्बे का गुणा जब तेरह में करेंगे आप, तेरह नवैया एक सौ सत्रह, तो एक ग्यारह सौ सत्तर और प्लस तीन ग्यारह सौ तिहत्तर। यानी अगर केवल ए की संख्या पूछी होती, ए का, ए का अगर संख्या पूछी गई होती तो आप कहते कि संख्या ग्यारह सौ तिहत्तर हो गई। कितना हो गए बच्चे, ग्यारह सौ तिहत्तर हो गए। लेकिन ऐसा तो पूछा नहीं गया, आपसे पूछा गया, ठीक है भाई मैं मानता हूं ऐसा हो गया, तो बी और सी का रिमाइंडर बता दो, बी और सी का शेषफल बता दो। तो फिर मेरे पास दिमाग में आया कि संख्या तो पता ही चल गई है ग्यारह सौ तिहत्तर। कितनी संख्या पता चल गई है, ग्यारह सौ तिहत्तर। और हमको किससे भाग देना है, अब दूसरे वाले को सात से पहले भाग देना है, तो सात से दिया, सात एक का सात ऐसे देंगे, चार बचा, सात चार ग्यारह, चार बचा सैंतालीस हुआ, तो सात छक बयालीस, सात से उनचास ज्यादा हो जाएगा, तो सात छक बयालीस, पांच बचा तिरपन हो गया, और सात सते उनचास, सात सते उनचास, तो तिरपन होने के लिए चार बचे है ना भाई, उनचास और चार कितना हो जाएगा, तिरपन हो जाएगा। क्लियर हो गया। फिर किससे भाग देना है, ग्यारह से, तो ग्यारह एक का ग्यारह, पांच सत्ताईस, पांच सत्तावन, ग्यारह पचे पचपन, और शेषफल बच्चा कितना बच गया, दो। फिर कहा तेरह से, तो तेरह अट्ठे एक सौ चार, तेरह नौ एक सौ सत्रह ज्यादा हो जाएगा, तो तेरह अट्ठे एक सौ चार, एक सौ पंद्रह लिख दिया हूं क्या ये, ठीक, चलिए तेरह अट्ठे तेरह एक का तेरह बस लिखना था, एक सौ पंद्रह लिखा गया था तो इसीलिए गड़बड़ हो गई थी। केवल क्या देखिए भाई, ग्यारह एक का ग्यारह पांच सत्तावन और ग्यारह पच्चीस पचपन, तो तेरह एक का तेरह और रिमाइंडर कितना बच गया दो। तो अगर बी वाले का रिमाइंडर हम देखें, ये कौन सा व्यक्ति है, बी, तो बी का जो शेषफल है बी वाला क्या बच गया, चार दो दो बच गया, ये रिमाइंडर हो गई। लेकिन हमसे बी के साथ साथ सी का भी पूछा, तो सी की बात भी मैं कर लेता हूं आपसे यहीं पे। तो संख्या तो थी ग्यारह सौ तिहत्तर और हमारा अब क्या करना था, सात ग्यारह तेरह से ना देके ग्यारह सात तेरह से देना था। तो ग्यारह से देंगे तो ग्यारह एक का ग्यारह हो जाएगा, जीरो ग्यारह सत्ते सतहत्तर ज्यादा हो जाएगा तो ग्यारह छक्का छाछठ सात आ जाएगा। भाई छाछठ में सात जोड़ेंगे तिहत्तर हो जाएगा, ठीक है। अब किससे भाग देना है, सात से, तो सात एक का सात और शेषफल कितना बचेगा बच्चे, तीन, सात पचे पैंतीस और आ गया कितना, एक। फिर किससे देना था, तेरह से, तो तेरह एक का तेरह और रिमाइंडर कितना बच गया, दो। तो यहां का रिमाइंडर कितना आ गया, सात एक और दो, सात एक और तो ये हो गया रिमाइंडर। क्लियर हो गई बात है, देख लो। अच्छा सवाल मैंने इसमें पूरा कवर करने का प्रयास किया, इसमें आपको सब कवर हो जाए कि अगर तीन लड़के हैं ए बी सी हैं, वो गुणनखंड विधि द्वारा किसी संख्या के एक हजार एक से भाग देने के लिए कहा गया। उन्होंने गुणनखंड को क्या किया, क्रमशः तेरह ग्यारह सात, भाई इसका गुणनखंड होता है ना सात ग्यारह तेरह, चर्चा मैंने किया था, सात ग्यारह तेरह, इससे ये तीनों संख्याएं कट जाती हैं, ठीक है। लेकिन मैंने ये भी कहा था कि जितनी तीन छह संख्याएं होंगी X Y X Y X Y, ये संख्या किससे कटेगी, केवल यह एक हजार एक से कटेगी। जबकि इनका गुणनखंड ये भी है, इनका गुणनखंड ये भी है, इनका गुणनखंड ये भी नहीं तो, लेकिन कई संख्याएं ऐसी हैं जो इनसे नहीं कटती हैं, अलग अलग से, ठीक है, अलग से नहीं कटेंगी, लेकिन इससे जो कटने वाली छह अंक की संख्या है वो इससे क्या होगी, कट जाएगी। और जबकि एक हजार एक क्या है, सात ग्यारह तेरह तीनों से कट जाती है। तो ये बहुत बेसिक कॉन्सेप्ट है, लेकिन ये बहुत बार परीक्षा में भी पूछा गया है, तो इसको दिमाग में अपने रखिएगा, ठीक है। तो ये देखिए मैंने पूरा इसका पोस्टमार्टम आपको कराया, जिससे आपको जानकारी मिली कि रिमाइंडर कैसे निकालेंगे। तो आ, इसका पहले वाले का तो रिमाइंडर शायद दिया गया था तीन दो एक है, तीन दो एक है, लेकिन दूसरे वाले का आपने निकाला कि इसका था चार दो दो और उसका भी था सात और एक दो, ठीक है। तो ऐसे हो गया, बात क्लियर हो गई। चलो।
क्वेश्चन नंबर आठ लेंगे। क्या कहता है क्वेश्चन नंबर आठ, उसकी भी चर्चा मैं आपसे कर लेता हूं। इसी सवाल का एक अटेंडम रूप है यह सवाल भी। देखिए, किसी संख्या को नौ से भाग देने पर, किसी संख्या को नौ से भाग देने पर शेषफल आठ रहता है, शेषफल आठ रहता है। इससे प्राप्त भागफल को, इससे प्राप्त भागफल को ग्यारह से भाग देने पर, ग्यारह से भाग देने पर शेषफल नौ रहता है, शेषफल नौ रहता है। अब इस प्रकार प्राप्त भागफल को, अब इस प्रकार, इस प्रकार प्राप्त भागफल को, इस प्रकार प्राप्त भागफल को तेरह से भाग देने पर, तेरह से भाग देने पर शेषफल आठ रहता है, शेषफल आठ रहता है। यदि संख्या को, यदि संख्या को उत्क्रमिक या संख्या को उलट दिया जाए, उलट, यदि भाजक को उलट दिया जाए, यदि यदि भाजक को उलट दिया जाए, उलट दिया जाए तो शेषफल क्या होगा। चलिए देखिए, ये किसी संख्या को पहले नौ से भाग देते हैं, किससे भाग देते हैं? नौ से, तो शेषफल कितना रहता है? आठ। तो शेषफल कितना रहता है? आठ। इसे प्राप्त भागफल को ग्यारह से भाग दें, किससे दें? ग्यारह से भाग दें तो शेषफल कितना होता है? नौ। शेषफल कितना? अब इस प्रकार प्राप्त भागफल को तेरह से भाग दें, तेरह से भाग दें तो शेषफल कितना रहता है? आठ। अंतिम भागफल तो का पता नहीं है तो हम मान लेंगे एक। अब देखिए तेरह एक का तेरह और प्लस आठ, तो तेरह और आठ इक्कीस, तेरह और आठ इक्कीस। बोले क्लियर है कोई बात? इक्कीस का गुणा ग्यारह में करेंगे तो एक दो एक तीन, एक दो एक तीन, दो सौ इकतीस और प्लस नौ तो दो सौ चालीस। भाई इधर का गुणा और इधर का योग तो दो सौ चालीस, सही। अब दो सौ चालीस का गुणा हम जब इसमें से करेंगे नौ में तो जीरो तो आएगा ही, नौ चौक छत्तीस और नौ दूना अट्ठारह तीन इक्कीस सौ साठ होगा, लेकिन इधर आठ भी जोड़ना है तो इक्कीस सौ अड़सठ हो जाएगा। यानी अगर संख्या केवल पूछा गया होता, अगर केवल संख्या पूछी गई होती तो हमारा इक्कीस सौ अड़सठ हो जाता, लेकिन इसने संख्या तो पूछा नहीं। इसने कहा भाई यदि भाजक के क्रम को हम उलट दें, यदि भाजक के क्रम को हम उलट दें, यानी इक्कीस सौ अड़सठ में जो बात थी नौ ग्यारह तेरह की, नौ ग्यारह और तेरह की, अब इसको उलट कर क्या करो, तेरह ग्यारह नौ से विभक्त कर दो। तो जब मैं तेरह से करता हूं तेरह एक का तेरह, आठ इक्कीस, तेरह एक का तेरह और आठ इक्कीस, आठ आया, तेरह छक अठहत्तर, तेरह छक अठहत्तर, भाई देखो तेरह एक का तेरह, आठ, आठ आया, और फिर तेरह छक अठहत्तर, दस आया, तो दस आया अठहत्तर। देखो यहाँ पे मैं कर देता हूं, तेरह एक का तेरह, आठ, फिर छियासी, तेरह छक अठहत्तर, सोलह से आठ गए, आठ अट्ठासी, फिर तेरह छक अठहत्तर, तो दस आया ना, क्लियर। तो यहां गया छह बार में, यहां गया छह बार में, और रिमाइंडर आ गया बच्चे कितने, दस। रिमाइंडर कितना आ गया, दस। फिर मैंने क्या कहा कि जब तेरह के बाद किससे भाग देना है, ग्यारह से, तो ग्यारह एक का ग्यारह, पांच, ग्यारह पचे पचपन, तो यहां से रिमाइंडर आ गया आपका एक। फिर मैंने इसमें भाग दिया किससे, नौ से, तो नौ एक का नौ, और रिमाइंडर कितना आ गया, तो आप कहेंगे नौ छह पंद्रह, छह आ गया। तो उत्तर बच्चे कितने हो गए, दस और एक और छह। कितने उत्तर हो गए, दस, एक और छह। आंसर कितना हो गया, दस, एक और छह। तो बताओ रिमाइंडर बच गए कितने, दस, एक और छह। तो इस सवाल का उत्तर कितना हो गया, दस, एक और छह। क्लियर हो गया? बोलो बातें समझ पाए? तो ये रही बात क्रमिक विभाजन पे कुछ छोटे मोटे प्रश्न जो आपको परीक्षाओं में आ सकते हैं, आप दिमाग में रखिएगा, ठीक है। अब जो कल वाली मेरी क्लास होगी उसमें हम दो बातों की चर्चा करेंगे। एक चर्चा करेंगे, एक चर्चा करेंगे बाइनरी सिस्टम का, बाइनरी एंड डेसिमल सिस्टम, इस पे चर्चा करेंगे कि बाइनरी और डेसिमल सिस्टम बनाते कैसे हैं। और मैं दूसरी आपसे चर्चा करूंगा दहाई का अंक कैसे निकालते हैं। आपने इकाई का तो पढ़ा था, दहाई का अंक कैसे निकालते हैं। ये दो बातों के बाद तब हम तीसरी बात करेंगे भाज्य बराबर भाजक गुणे भागफल और धन शेषफल का, ये कहां से आता है, इस पे कितने प्रश्न बनते हैं, ये सब चीजें। चौथी बात हम तब पढ़ेंगे रिमाइंडर थियरम, रिमाइंडर थियरम जिसे आप कहते हो शेषफल प्रमेय, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये वाली बात बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके बाद ये दो दो दिन में हमने पहले इतना पढ़ेंगे, ये, ये दोनों, एक कल की क्लास भी होगी और ये परसों की क्लास में होगी। तो कल वाले क्लास में आप तैयार रहिएगा, बाइनरी सिस्टम पढ़ेंगे, डेसिमल फ्रैक्शन कैसे निकालते हैं, डेसिमल सिस्टम और बाइनरी सिस्टम कैसे निकालते हैं। फिर हम दहाई का, आपने पढ़ा होगा इकाई का हम कैसे निकालते हैं, दहाई का नहीं पढ़ा होगा तो हम चर्चा करेंगे दहाई के, पहले इन दोनों पे कल हम चर्चा करेंगे। फिर परसों की क्लास में मेरी जो होगी वो भाज्य बराबर भाजक गुणे भागफल प्लस शेषफल पर चर्चा करेंगे। और सबसे इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट जो कि बार-बार परीक्षाओं में बड़ा फेमस सवाल होता चला जा रहा है, इस पे चर्चा करेंगे, ठीक है। फिर पांचवा छठवां जब इसके बाद हम ये पढ़ा लेंगे तो डिसाइड करेंगे कि आगे हम क्या पढ़ेंगे। तो चलिए दोस्त, आज की सभा जो है इन्हीं क्लासों पे मैं समाप्त करता हूं। तो टेक केयर, बाय बाय, बचा कर रहिए।